नमस्ते दोस्तों, आज मैं कोई संटेंसें बताने जा रहा हूँ, जो बहुत ही सिंपल और समझने लाइक है, कोई भी आदमी और बच्चा जो भी है, वो समझ सकता है, आज हम लोग वाज और वर का इज कैसे करते हैं, और इसे कैसे संटेंस में पूट करते हैं, ठीक है, तो ह हम लोग पहले संटेंसें देखते हैं, मैं गरीब था, हम लोग उपस्तिश थे, तुम उदास थे, राम तयार था, वो फुस थी, ठीक है, ऐसे संटेंसें जिसके अंट में, था थे, थे, था, थी, रहता है, उस संटेंस को बनाते समय हम लोग वाज और वर का परियोग करते हैं, अब देखते हैं वाज और वर कहां लगता है, तो जहां पर सब्जेक्ट आई, ही, सी, इट, नेम हो, वहाँ वाज और बाकी सब्जेक्ट के सांथ वर का परियोग किया जाता है तो आये हम लोग sentence बनाते हैं, जैसे मैं गरीद था, तो यहां पे हो गया I subject, I के साथ हम लोग जानते हैं कि नियम के कोड़े, वाच लगता है, तो यहां पे वाच और फिर गरीद का पूर, ठीक है, हम लोग उपस्थिखते हैं, हम लोग V, V के साथ, यहां पे लिखा हुवा बाकी subject के साथ वर अप्लिव होता है, तो यहां V के साथ, वर प्रजेंट, तुम उदास्त है, यहां पे, यू, वर, सैट, फिर राम तयार था, राम, वच, राम, वच, रेडी, वाख फूस्थिखते, शी, शी, वच, वच, रेपी, यह जो है ऐसे सेंटेंसे बहुत ही सिंपल और बनाने राइक होता है और कोई भी आदमी बना सकता है और ऐसे ही आप लोग यूच्छ कीजिए और बनाएं थेंकिए